दोस्तो आज हम बात करेंगे सीनोमेटोग्राफर के बारे में जैसे सीनोमेटोग्राफर क्या होता है इसका काम क्या है जानने से पहले एक बात मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहूँगा दोस्तों सिनोमेटोग्राफर को हैं डियोपी कहते हैं मतलब डिरेक्टर ओफ फोटोग्राफी आप डिरेक्टर ओफ फोटोग्राफी को सिनोमेटोग्राफर कहिए या सिनोमेटोग्राफर को डियोपी कहिए सिनोमेटोग्राफर और डियोपी दोनों एक ही चीज है मतलब दोनों का काम एक ही है बस कुछ लोग इन्हें डियोपी कहते हैं या डियोपी के नाम से जानते हैं डियोपी और सिनोमेटोग्राफर का काम बस थोड़ा सा एक दम थोड़ा सा कंतर होता है आज हम बात करेंगे सिनोमेटोगराफ़ के बारे में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एक सिनोमेटोगराफ़ का काम क्या होता है और किसे कहते हैं सिनोमेटोगराफर सिनमेटोग्राफर का काम होता है जब आर्ट डारेक्टर या डारेक्टर किसी सीन को करने वाले होते हैं तो उस सीन को विजुलाइज करना मतलब ये कि कहानी में क्या है किस बारे में है या डारेक्टर क्या चाहते हैं उनकी बातों को और कहानी के सीन को ध्यान में रखते हुए एक सिनुमेटोग्राफर को उस सीन को त्यार करना होता है सिनमेटोग्राफर का एक एहम रोल भी होता है कि डारेक्टर या आर्ट डारेक्टर को कौन सा लुक चाहिए वो लुक देना, वीडियो का लुक कैसा होगा, लेंस कौन सा लगेगा कौन से सीन में कैसा लाइट्स होगा, कैसा लुक रहेगा ये सब सिनुमेटर ग्राफर का काम है अगर मैं दोस्तों एक उधारन दे के समझाओं एक एक्जामपल दे के समझाओं तो मान लिजिए एक हॉरर फिल्म शूट हो रही है उस कहानी में ऐसा सीन है जिसे डारेक्टर बहुत अच्छे से क्रियेट किया हो जैसे एक घर है और वो घर दस सालों से बंद है एक्सेक्टर एक्सेक्टर ऐसा करके डारेक्टर ने सीन को क्रियेट किया अब यहाँ पे सिनुमेटर ग्राफर का जिम्मा क्या है यह जिम्मा क्या हो जाता है काम क्या हो जाता है यहाँ पे सिनुमेटोग्राफर का काम यह हो जाता है उस सीन को रियल में लुक देना या उस सीन को जैसा डारेक्टर नो सोचा उसको रियल में बनाना जैसे सपूज किजिए दस साल से पूराने घर में जब कोई नहीं रहेगा तो जाहिर सी बात है वहां मकडियों के जाल घर में बड़े बड़े पौदे निकल जाएंगे घर धूल से भर जाएंगे सामने इधर से उधर बिखरा पड़ा समान रहेगा और जैसे हैं गेट खोले जाएंगे तो चमकातर निकले भागेगा यहीं सब क्रिएट करते हैं सीनोमेटोग्राफर या आप इनहीं डी ओपी बी कह सकते हैं तो दोस्तो मुझे आशा ही नहीं पुन विश्वास है कि आपको सिनोमेटोग्राफर के बारे में या डियोपी के बारे में अच्छे से समझ आया होगा अगर आया है तो एक लाइक कर दें आप इससे हमारा मनोबल बढ़ेगा और अपने दोस्तों के साथ भी से शेयर किजिए ताकि वो भी समझ सके डियोपी या सिनोमेटोग्राफर के बारे में और ऐसे ही जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें धन्यवाद